हम लोग दाल से बहुत सारी चीज़ें बनाकर खाते हैं। आज मैं उसी में से एक मूंग की दाल से चीला और मूंगलेट बनाना बताऊंगी, जो काफ़ी हेल्दी तो है ही, और हम लोग जो कि आजकल बहुत डाइट कॉन्शियस हो गए हैं उसके लिए तो ये बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है, क्योंकि ये ऑयल फ्री होती है, साथ में काफ़ी हेल्दी होती है और हमारी बॉडी के लिए डाइजेशन में भी काफ़ी हेल्पफुल होती है। इसे चाहे तो लंच में खाइए, ब्रेकफास्ट में खाइए, टिफ़िन में ले जाइए, किसी भी तरीके से खाइए, कोई दिक्कत नहीं होती और टेस्टी तो होती ही है। तो आइए आज हम मूंग की दाल के चीला बनाएंगे और साथ में मूंगलेट बनाएंगे। मैं चीला यहाँ पे आपको दो तरीके से बताऊंगी। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं और इंग्रेडिएंट देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने मूंग की दाल ली है। ये एक बड़े कप से मैंने रात भर इसको भिगो के रखा है और ये बिना छिलके वाली, आप चाहें तो इसके साथ छिलके वाली भी यूज़ कर सकते हैं। इसको मिनिमम तीन से चार घंटे भिगोइए और ये अच्छे से सोख हो जाती है। यदि आप जल्दी में बना रहे हैं तो आप इसे एक घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो दीजिए तो भी हो जाती है। इसके साथ मैंने कुछ सब्जियाँ ली हैं, जैसे प्याज ली है बहुत बारीक काट के, हरी मिर्च ली है, गाजर काटी हुई है, थोड़ा सा Beetroot काटा हुआ है, धनिया की पत्ती ली है, यहाँ पर तीन हरी मिर्च ली है, अदरक ली है और तीन से चार लहसुन ली है। कुछ मसाले भी यूज करेंगे, जैसे जीरा है, हल्दी है और साथ में आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर टमाटर काट के रखा हुआ है, शिमला मिर्च काटी है, थोड़ी सी हींग यूज़ करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम यहाँ पर मूंग की दाल को पीस लेते हैं। हमें एक बहुत फाइन पेस्ट इसका बनाना है। तो मूंग जैसे हमने सोख किया तो इसमें पानी खुद भी होता है, लेकिन मिक्सी को ग्राइंड करने में जब थोड़ी सी यदि दिक्कत आए तो थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल सकते हैं। अब देखिए इसको पीसने के लिए यहाँ पर मैंने तीन हरी मिर्च, अदरक और थोड़े से लहसुन और साथ में स्वाद अनुसार नमक लेके इसको अच्छा से एक बारीक पेस्ट यहाँ पर हम बना लेंगे। इसका बारीक पेस्ट बनाते वक्त ध्यान रखिएगा कि ये बहुत पतला ना हो जाए। अब देखिए साथ में मैंने एक चम्मच यहाँ पर जीरा ऐड कर दिया है। अब इसको हम अच्छे से बारीक पीस के तैयार कर लेंगे। अब देखिए ये यहाँ पर पीस चुका है, मैं आपको खोल कर दिखा रही हूँ। तो इस तरीके का बारीक पेस्ट हमको यहाँ पर बनाना है। इसी से बहुत अच्छा चीला बनेगा, फ्लफी बनेगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने इसको रात भर सोख के रखा है तो इसका फ्लफी अपने आप ही में बहुत होगा। और जब आप दाल पीस रहे हैं ना तो दो चार बार यदि पीसने के बाद भी आप ग्राइंड कर देंगे तो इससे भी ये दाल आपकी बहुत फ्लफी हो जाती है। तो देखिए अब दाल यहाँ पर पीस चुकी है। तो इसमें मैंने थोड़ा सा पेपर पाउडर, जिसको काली मिर्च कहते हैं, मिला दिया है, हल्दी मिला दिया है आधी चम्मच, हींग मिला दिया है और धनिया की पत्ती। और इसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत अच्छे से हमें इसको सारी चीज़ों को यहाँ पर मिक्स करना है। जब ये मिक्स हो जाती हैं तो यहाँ देखिए मैं मिक्सी में जो दाल लगी थी उसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसी में मिक्स कर रही हूँ। और इसका एक हमें पतला घोल तैयार करना है, ना बहुत ज़्यादा पतला होगा और ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा होगा। गाढ़ा होगा तो हमारा चीला बिल्कुल भी अच्छा और क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाइएगा, बहुत ज़्यादा पानी एक बार में मत मिलाइएगा।
इस कंडीशन में आप चाहें तो यहाँ पर इनो यूज़ कर सकते हैं, बेकिंग पाउडर यूज़ कर सकते हैं इसको और फ्लफी बनाने के लिए। लेकिन मुझे लगता है कि जो हेल्दी चीज़ है उसको उसी वे में खाएं तो क्या बुराई है, क्या ज़रूरत है यहाँ पर इसमें इनो और बेकिंग सोडा यूज़ करने की। तो मैं इसके बिना ही बनाऊँगी, आपकी इच्छा है, आप चाहें तो यहाँ पर इसको और फ्लफी करने के लिए थोड़ा बहुत चुटकी भर ऐड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं जो बिल्कुल नए हैं, जो फर्स्ट टाइम बनाएंगे, उनके लिए मैं एक यहाँ पर टिप्स देती हूँ कि जब भी आप चीला बनाएं तो आप नए हैं तो आपको आइडिया नहीं होता, तो इस कंडीशन में आप गैस ऑफ कर दीजिए। बिल्कुल ठंडे पैन में, नॉन स्टिकी पैन यूज करना है हमें, लोहे के तवे पे नहीं बन पाता सही में, तो आप ज़्यादातर कोशिश करिएगा कि आप नॉन स्टिकी का यूज़ करें या कास्ट आयरन का। तो उसमें आप गैस ऑफ करके बनाइए, बिल्कुल ठंडे पैन पे आप बनाइए, तब गैस ऑन करिएगा तो आपका चीला भी बिल्कुल प्लेन, बिल्कुल चिकना, बिल्कुल क्रिस्पी बनकर निकलेगा, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी फर्स्ट टाइम भी। तो यहाँ मैं मेरी ये टिप्स आप यूज़ करिएगा और आप देखिएगा आपका एक्सपीरियंस कितना अच्छा होगा, आपको लगेगा ही नहीं कि आपने फर्स्ट टाइम बनाया। और करने के बाद बिल्कुल स्लो फ्लेम पे हम इसको छोड़ देते हैं। जब वन साइड बहुत अच्छे से कुक हो जाती है तब हम इसको स्पैचुला की हेल्प से साइड साइड से थोड़ा सा हटाते हैं और इसको फिर पलट लेते हैं। इस कंडीशन में आप चाहें तो यहाँ पर बटर से भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने आपको यहाँ पर एक चिला बनाकर दिखा दिया, कितना क्रिस्पी बना है आप देख सकते हैं, और उतना ही पतला बना है। जैसा हमारा घोल होगा चिला उतना ही बारीक बनेगा। घोल पतला होगा तो पतला बारीक होगा, और मोटा यदि थोड़ा सा भी थिक होगा घोल तो हमारा चिला भी मोटा बनेगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि हमें थिकनेस कैसी चाहिए। अब देखिए यहीं पे मैं आपको दूसरा भी चिला बना के दिखा रही हूँ। मैं यहाँ पर कोई Oil यूज़ नहीं कर रही, कुछ नहीं कर रही, बिल्कुल ही हेल्थ वाइज को ध्यान में रखते हुए चीज़ें कर रही हूँ। तो देखिए एक साइड से कुक हो चुका है, अब मैं इसको दूसरी साइड के लिए पलट रही हूँ और दूसरी साइड भी जब पक जाती है तो इस तरीके से हम उतार लेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा बटर भी यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने एक तरीके से आपको चीला बना बताया जिसमें कोई वेजिटेबल कुछ भी यूज नहीं किया, बिल्कुल प्लेन चीला बना के मूंग की दाल का दिखाया और इसके साथ हरी चटनी यहाँ पर मैंने बनाई है। तो देखिए कितना पतला और कितना हल्का चीला यहाँ पे बनकर तैयार हुआ। हमारे ब्रेकफास्ट के लिए इससे अच्छी बेस्ट रेसिपी कुछ नहीं हो सकती। आइए अब मैं आपको यहाँ पर वेजी चीला बनाना बताती हूँ। इसके लिए थोड़ा सा हमें मोटा बन इसको डालना होगा जिससे वेजिटेबल इसमें अच्छे से सेट हो जाए। और इस सबको हमको स्लो फ्लेम पे करना है, बिल्कुल सिम कर दीजिएगा जिससे ये अपने आप ही कुक होता है, जिससे और क्रिस्पी बनता है। तो इस कंडीशन में देखिए मैंने एक करछिल से थोड़ा सा ज़्यादा लिया क्योंकि यहाँ पर चीला थोड़ा सा हमें मोटा चाहिए था। और डालने के बाद जो बारीक कटी हुई सारी वेजिटेबल थी वो इसमें ऐड कर देंगे। आप देखिए जल्दबाजी में मैंने यहाँ पर एक चीज़ मिस की है, पता नहीं आपने ध्यान दिया कि नहीं, मैंने धनिया की पत्ती ऊपर से स्प्रिंकल नहीं की।
और इसको फिर हम सारी वेजिटेबल डालकर इसको कवर कर देंगे और आठ से दस मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे बिल्कुल सिम पे ये अच्छे से कुक हो जाएगा। और फिर जब ये कुक हो जाएगा तब इसको हम पलट देंगे। आप देखिए मैं इसको पलट चुकी हूँ और इसके बाद दोनों साइड से ये अच्छे से पक चुका है तो मैं इसे प्लेट में सर्व कर रही हूँ। इस तरीके से हम वेजी चीला यहाँ पर बनाकर रेडी कर सकते हैं। बच्चों के लिए बहुत हेल्दी है और साथ में बहुत टेस्टी। आप वेजी की जगह चाहें तो पनीर भी ग्रेट करके यूज़ कर सकते हैं, उसका भी चीला बहुत टेस्टी बनता है। अब आइए आपको मैं यहाँ पर मूंगलेट बना के बताती हूँ। तो मूंगलेट के लिए कुछ नहीं करना होता, ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बहुत जल्दी बन जाती है। सारी वेजिटेबल को दाल में हम मिक्स कर लेंगे। मेरी जितनी सारी सब्जियाँ बची थी मैंने सारी सब्जियों को यहाँ पर इसमें मिक्स कर लिया। तो इस तरीके से हम सारी सब्जियों को डाल देंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से सारे मिक्सचर को हमने रेडी कर लिया। आइए अब मूंगलेट बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम पैन को थोड़ा सा ऑयली कर लेंगे। तो मैंने मुश्किल से वन फोर्थ स्पून Oil डाला और उसको चारों तरफ पैन में फैला लिए। आप चाहें तो इसकी जगह बटर और घी कुछ भी यूज कर सकते हो। उसके बाद हम पूरे बैटर को यहाँ पर डालकर अच्छे से फैला लेंगे और इस बात का ध्यान रखिएगा इसको थोड़ा हमें मोटा ही रखना है, बहुत बारीक नहीं करना। इस तरीके से देखिए मैंने सारे को फैला दिया। अब इसको हम दस से पंद्रह मिनट तक के लिए बिल्कुल स्लो स्लो पकने देंगे सिम पे। जब वन साइड बहुत अच्छे से कुक हो जाएगी तब हम इसकी साइड चेंज करेंगे। तो इस तरीके से आप अपने घर में कभी भी बना सकते हैं। देखिए अब दस से बारह मिनट हो गए हैं तो मैं इसको चेक कर रही हूँ। देखिए स्पैचुला की हेल्प से कितने आराम से ये चारों तरफ से निकल जा रहा है, क्योंकि ये वन एक साइड से बहुत अच्छे से पक चुका है। अब मैं इसको यहाँ पर पलट रही हूँ। यदि आपको पलटने में दिक्कत हो तो आप इसके ऊपर प्लेट लगाकर और पैन को उल्टा कर दीजिए, उससे भी बहुत आराम से आपका ये पलट जाएगा और टूटेगा भी नहीं। तो मैं यहाँ पर एक और टिप्स आपको इस तरीके से दी। तो देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ दोनों साइड बहुत अच्छे से आपको कुक हो चुकी है और इसको आइए हम प्लेट में सर्व कर लेते हैं। इस तरीके से देखिए हमारा मूंगलेट चीला भी यहाँ पर बन गया गर्मा गर्म। अब मैं इसको इसको कट करके भी आपको दिखा रही हूँ। मैंने यहाँ पर पिज़्ज़ा कटर का यूज़ किया और इसको फोर्थ पार्ट में डिवाइड कर दिया है। तो इस तरीके से आज की गर्मा गर्म मूंगलेट तैयार हुआ और साथ में चीला भी हमने वेजी और प्लेन चीला दोनों बनाया। तो आप बताइएगा आप इसको अपने ब्रेकफास्ट में कब शामिल कर रहे हैं। मैं तो बनाती रहती हूँ, मेरे ब्रेकफास्ट में ये ज़रूर बनता है और सब लोग बहुत इंजॉय करते हैं। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी? यदि थोड़ी भी अच्छी लगी और ट्राई करने के बाद आपको लगता हो कि ये ज़रूर बननी चाहिए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। जल्दी मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक टेक केयर, बाय बाय।